दोस्तों, आज हम लोग Ruskin Bond की एक शॉर्ट स्टोरी Most Beautiful को पढ़ेंगे। दोस्तों, इस स्टोरी को Ruskin Bond ने अपने एक बेहद ही famous work Time Stop at Shamli में लिखा था। Time Stop at Shamli में टोटल 21 स्टोरी है और अगर इंट्रोडक्शन को भी जोड़ लिया जाए तो टोटल 22 चैप्टर्स होंगे इसके अंदर। दोस्तों, Time Stop at Shamli को Ruskin Bond ने 1989 में पब्लिश करवाया था। दोस्तों, मैं Most Beautiful की कहानी बताऊं उसके पहले मैं आपको बता देता हूं कि Ruskin Bond को कब कब कौन कौन से अवार्ड मिले हैं। तो 1992 में साहित्य अकेडमी अवार्ड, 1999 में पद्मश्री और 2014 में पद्म भूषण से इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। इन सभी के अलावा Ruskin Bond को उनकी लिखी पहली novel The Room on the Roof के लिए उन्हें 1957 में जॉन रे मेमोरियल प्राइज़ भी दिया गया था। चलिए बिना समय गवाए मैं Most Beautiful की कहानी बताना आपको शुरू करता हूँ। दोस्तों, ये कहानी है सुरेश नाम के एक लड़के की। सुरेश दिखने में काफ़ी भद्दा और कमज़ोर था, इस कारण से बच्चे उसका मजाक उड़ाया करते थे। एक बार हमारे ऑथर Ruskin Bond ने देखा कि करीब 10-12 लड़के मिलकर सुरेश को परेशान कर रहे थे। वे उस पर मिट्टी और पत्थर फेंक रहे थे। तभी एक पत्थर सुरेश के चेहरे पर जा लगता है और खून निकलने लगता है। Ruskin Bond दौड़ के सुरेश के पास जाते हैं। खून देखकर सभी बच्चे वहां से भाग जाते हैं। बॉन्ड सुरेश को उसके घर पहुंचाते हैं। सुरेश की मां सुरेश को देखकर समझ जाती है कि उसके बेटे को किसी ने परेशान किया है। सुरेश अपनी मां से जाकर लिपट जाता है। सुरेश की मां Ruskin Bond को अपने बेटे की मदद करने के लिए धन्यवाद अदा करती है और चाय के लिए पूछती है। सुरेश की मां बॉन्ड को बताती है कि सुरेश कभी भी किसी से बात नहीं करता। तभी सुरेश के पिता घर आते हैं और ऊपर ऊपर से बॉन्ड को धन्यवाद कहते हैं। दोस्तों, यहाँ पर दिल दहलाने वाली बात यह है कि सुरेश के पिता भी सुरेश के चेहरे के भद्देपन से काफ़ी नाराज़ रहते थे और कुछ देर के बाद Ruskin Bond सुरेश के घर से चले जाते हैं। एक सप्ताह के बाद Ruskin Bond सुरेश से मिलने उसके घर आते हैं। सुरेश के पिता अपने बिजनेस के काम से बाहर गए हुए थे। बॉन्ड काफ़ी मेहनत के बाद सुरेश को अपने साथ घूमने के लिए एक पास के गार्डन में ले जाते हैं। उसके बाद दोनों एक जंगल की ओर चले जाते हैं। जंगल में बॉन्ड को एक झरना दिखता है। बॉन्ड तुरंत अपने कपड़े उतारते हैं और पानी में डुबकी लगाने चले जाते हैं। बॉन्ड सुरेश को पानी में बुलाते हैं, पर सुरेश बताता है उसे क्या उसके उम्र के किसी भी बच्चे को तैरना नहीं आता। बॉन्ड सुरेश से कहते हैं, कोई बात नहीं, मैं तुम्हें तैरना सिखाऊंगा। और सुरेश भी पानी में आ जाता है। बॉन्ड सुरेश को तैरना सिखाने लगते हैं और कुछ दिन तक ऐसा ही चलते रहता है। सुरेश इन पलों को काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहा होता है और कुछ दिन के बाद वो तैरना भी सीख जाता है। एक दिन बॉन्ड सुरेश के घर जाते हैं। सुरेश घर पे नहीं था। सुरेश की माँ बॉन्ड को बताती है सुरेश ने गुस्से से उनके घर में जो बकरी थी उसे मार दिया है, क्योंकि उसे लगने लगा था कि बकरी भी उससे ज़्यादा हैंडसम है।
और बकरी को मारने के बाद वो गुस्से से कहीं चला गया है। बॉन्ड उस झरने के पास जाते हैं। सुरेश भी वहीं था। बॉन्ड सुरेश से पूछते हैं, तुमने बकरी को क्यों मारा? पर सुरेश बॉन्ड को कुछ नहीं कहता है। बॉन्ड कुछ देर के बाद सुरेश को बताते हैं कि उन्हें दिल्ली से एक जॉब का ऑफर आया है और वो आज शाम को आठ बजे की ट्रेन से जा रहे हैं। सुरेश काफ़ी उदास हो जाता है। शाम को ट्रेन अपने समय पे आती है। बॉन्ड को किसी तरह थर्ड क्लास कंपार्टमेंट में खिड़की वाली सीट मिल जाती है। कुछ देर के बाद बॉन्ड खिड़की से सुरेश और उसकी माँ को देखते हैं। बॉन्ड सुरेश को आवाज़ देते हैं, तभी ट्रेन चलने लगती है। सुरेश प्लेटफॉर्म पे दौड़कर ट्रेन का पीछा करता है। बॉन्ड चिल्लाकर सुरेश को कहते हैं, मैं अगले साल तुमसे मिलने ज़रूर आऊँगा। ट्रेन अब वहाँ से काफ़ी दूर चली आई थी। बॉन्ड अभी पे भी सुरेश के बारे में ही सोच रहे थे और सुरेश को एक Most Beautiful बॉय कहते हैं। और दोस्तों, यहीं पर यह कहानी ख़त्म हो जाता है। हम लोग फिर से मिलेंगे एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।